Hello everyone and welcome to class 19th of Autodesk Maya 2020 Beginners Guide. So guys, I hope आप लोगों को प्रीवियस हमारी सीरीज़ पसंद आ-, आई होगी, जहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया कैसे आप एक प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं, यानी कि एक माउस कैसे आप तैयार कर सकते हैं inside Maya using NURBS and polygon techniques. वो थोड़ा सा in depth and detail tutorial था, इसीलिए मल्टी पार्ट में था। आज भी हम लोग यहाँ पे तैयार करेंगे एक और प्रोडक्ट, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप एक मोबाइल फ़ोन मॉडल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आज मॉडल करने वाला हूँ एक iPhone 12 Pro Max, and यहाँ पे किस तरह से आप शेप्स बनाएंगे, कैसे लूप्स तैयार करेंगे, कैसे डिस्प्ले, कैमराज एंड बाकी की चीज़ों को आप तैयार करेंगे, उन सब चीज़ों के बारे में आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये भी एक मल्टी पार्ट सीरीज़ होने वाली है, तो चैनल के साथ बने रहें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखें एंड बेल नोटिफिकेशंस को दबा के नोटिफिकेशंस ऑन कर लें। So hello everyone, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो गाइस, आज की क्लास से हम लोग स्टार्ट करेंगे एक, एक और प्रोडक्ट, तो जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये एक आईफोन आप मॉडल कर सकते हैं। दिखने के लिए तो सिंपल चीज़ होती है, फ़ोन है, कुछ है नहीं, लेकिन कुछ कुछ ऐसी जगह हो जाती है मॉडलिंग करते वक्त जहाँ पे अच्छे अच्छों के पसीने निकल जाते हैं कि वो शेप और डायमेंशन को हम लोग कैसे क्रिएट करें। बिकॉज यहाँ पे सिर्फ मॉडल बनाना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है अपने पॉलीकाउंट्स को लिमिट रखना, एज फ्लो को मेंटेन करना और वो सारी चीज़ें जो एज अ गुड मॉडलर आपकी स्किल्स होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इस मॉडल के कुछ ब्लूप्रिंट्स कलेक्ट करके रखे हुए हैं। तो यहाँ पे आपको बैक मिल जाएगा, बॉटम है, फ्रंट है, साइड्स हैं लाइक दिस एंड टॉप आपको मिल जाएंगे। तो ये सारे छः साइड्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जिन्हें हम लोग सेटअप करेंगे पहले माया के अंदर। ठीक है, एंड अगर आप लोग भी मेरे साथ फॉलो करना चाहते हैं तो इमेजेस के जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी, तो आप लोग इसे डाउनलोड कर लें एंड मेरे साथ साथ में आप लोग भी इसे फॉलो करें। तो चलिए चलते हैं माया में और इन इमेज प्लेन को सेटअप करते हैं। ऑलराइट, सो मैं आ चुका हूँ माया में। यहाँ पे एक न्यू सीन मैं क्रिएट कर लेता हूँ just to be clear, and let me just reset my work space. अब यहाँ पे इमेज प्लेन सेटअप करना है, तो I will go to my views. तो ये हमारे ऑर्थोग्राफिक व्यूज़ मिल जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग फ्रंट एंड बैक सेटअप करेंगे, फिर उसके बाद टॉप, बॉटम एंड देन उसके बाद में साइड सेटअप करेंगे। तो फ्रंट में हम लोग आ जाते हैं। यहाँ पे मैं चलता हूँ view, image plane, import image and then we will go to our folder. Over here हमारा फोल्डर ओपन हो जाएगा। अगर आप लोगों ने प्रोजेक्ट फोल्डर सेटअप करके रखा है तो आप लोगों को डायरेक्टली एक्सेस मिल जाएगा। प्रोजेक्ट फोल्डर कैसे सेटअप करते हैं, जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं उन लोगों के लिए बता दूं कि मैंने ऑलरेडी उससे रिलेटेड वीडियो बना रखी है, तो आप जाके मेरे चैनल पे या फिर प्लेलिस्ट में आप जाके इस वीडियो को देख सकते हैं प्रोजेक्ट कैसे सेटअप करते हैं। So now what we will do, we will set up our front image.
ओपन कर लिया। आपको कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। ये इमेजेस मैंने ऑलरेडी बहुत अच्छे तरीके से सेटअप करके रखा हुआ है, कटआउट करके रखा हुआ है। तो सिंपली आपको यहाँ पे इमेजेस को इंपोर्ट कर लेना है। Now next I will go to my back view. Back view में जाने के बाद में I will go to view, image plane, import image and then same way यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लूँगा बैक लाइक दिस। तो आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट है। मैं ग्रिड ऑफ कर दूँ तो let me just turn off the grids and you can see ये हमारा फ्रंट बैक इस तरह से हम लोगों को मिल जा रहा है। लेकिन अब हम लोगों को क्या करना है, जो हमारा बैक है ये जगह पे नहीं होगा। जैसे माउस वाले हम लोगों ने जो असाइनमेंट की थी, माउस वाला जो हम लोगों ने मॉडलिंग किया था, उसमें भी हम लोगों ने क्या देखा था कि हमारा जो बॉटम है वो बहुत पीछे आता है। तो we are going to just move this thing like this so that ये ऐसा ग्रिड को पास हो जाए ऐसे। Alright, and now as you can see कि बैक में भी हम लोगों को फ्रंट दिख रहा है एंड फ्रंट में हम लोगों को बैक दिखाई दे रहा है। रीज़न इज दैट ये इमेजेस सारे व्यू पोर्ट्स में दिखते हैं। तो will select the view images. ये इमेज प्लेन को मैं सिलेक्ट करूंगा और मैं जाऊंगा एट्रीब्यूट एडिटर में। एट्रीब्यूट हम लोग को यहाँ पे मिल जाता है, या फिर आप कीबोर्ड पे कंट्रोल ए दबाएं तो भी आपको एट्रीब्यूट एडिटर मिल जाएगा। यहाँ से मैं बोलूँगा डिस्प्ले में जाके look through camera so that this image is only visible in camera view. यहाँ पे भी इस इमेज को भी सिलेक्ट करके बोल देता हूँ लुक थ्रू कैमरा। तो नाउ यू कैन सी कि बैक में हमारा बैक व्यू है एंड फ्रंट में हमारा फ्रंट व्यू है। तो इस तरह से हमारा बैक एंड फ्रंट सेटअप हो चुका है। Next, now let's go to our top view and we will go to view, image plane, import image and let's set up our image. Top पे हम लोग चले जाते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं and now let's make any of the view into a bottom view. तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ और इसे बॉटम व्यू दबा रहा हूँ। ये इस हॉट बॉक्स को मैं कैसे एक्सेस कर रहा हूँ, स्पेस बार अगर आप यहाँ पे दबा के रखें तो you can just go to your hot box. अब यहाँ पे सेम चीज़ बॉटम है, यहाँ पे मैं आता हूँ view, image plane and let's go to our folder and select the bottom like this. तो अब इसी तरह से हमारा बॉटम भी आ गया एंड एज यूजुअल हमारा बॉटम बहुत ज़्यादा नीचे बनेगा, तो इसे हम लोग ऊपर करके लेके आते हैं मूव करके, एंड यहाँ पे ग्रिड के ऊपर ऐसा हम लोग रख देंगे। ठीक है, you can just position wherever you want. I keep it something like this. इस जगह से हम लोग रख देंगे ऐसे एंड ये भी हमारा सेटअप हो चुका है। इसे भी हम लोग बोलेंगे look through camera and select this one and look through camera. Now let's set up our sides. So यहाँ पे मैं स्पेस बार के साथ क्लिक करता हूँ एंड सेलेक्ट करता हूँ राइट व्यू। ये हमारा साइड एक्स है, minus X. Go to view, image plane, import image and let's choose right. Select कर लिया हम लोगों ने इस तरह से लुक थ्रू कैमरा, यहाँ पे भी हम लोग करेंगे left view and we will choose view, import image and our left view like this. And again left view हमारा बहुत ज़्यादा पीछे आएगा तो इसे हम लोग मूव करके लेके आ जाते हैं कुछ ऐसा। So top, front and side actually आपके ग्रिड पे ही बनता है, लेकिन उसके अलावा जो बाकी के व्यूज़ होते हैं, ठीक है, वो सारे आपके डिस्टेंस में तैयार हो जाते हैं, तो उसे आप लोगों को सिंपली मूव करके रख लेना है। एंड एज I said कि ये सारे इमेजेस प्रॉपरली सेटअप है, तो आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, let me just show you कि ये किस तरह से प्रॉपरली अलाइंड है। तो हम लोग कुछ पार्ट लेते हैं, उसे हम लोग चेक कर लेते हैं। So let just go to our back view and मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस कैमरा मॉड्यूल को तैयार करता हूँ and let me show you. So I take a cylinder and मैं यहाँ पे इस कैमरा मॉड्यूल को तैयार कर लेता हूँ just for a sample. Then I press shift and make a copy like this and shift दबा के फिर से कॉपी। तो ये हम लोगों ने कैमरा के या लेंस के हिसाब से इसे कॉपी करके रखा हुआ है। अब हम लोग देख लेंगे अपने बाकी के व्यूज़ में, तो as you can see it is matching perfectly. Align कर लेते हैं, यहाँ पे भी देखेंगे तो ये प्रॉपरली अलाइन हो चुका है as you can see. Okay, bottom view में देख लेते हैं, as you can see bottom में भी हमारे ये प्रॉपरली अलाइन हो चुका है। ये आप लोगों को चेक कर लेना है कि हाँ सारे के सारे व्यूज से आपके जो शेप्स है वो प्रॉपरली अलाइन हो रहे हैं या नहीं, वरना आप बनाएंगे कुछ और दूसरे व्यू में कुछ और दिखाई देगा, तो इट शुड प्रॉपरली अलाइन. ठीक है, so if you find images to be a little bit off, you can just any time go and adjust them a little bit. ठीक है, थोड़ा बहुत आप चेंजेस कर सकते हैं, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। So let me just select this and I can just move it so so that ये सब एक साथ में अलाइन हो जाए। Okay, let's go to our left view, right view and ये सारे के सारे व्यू से हमारा जो शेप है वो अलाइन हो चुका है like so. Okay, as we can see. So now don't we don't have to worry about the placement part. अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने ज्योमेट्री को बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, so let's create our front and back view first. So let's go to front, let's go to back and let's make this one as top. तो ये बेसिक हमारा व्यू होगा जिसे हम लोग सेटअप कर लेंगे। अब इनकी ज़रूरत नहीं है बिकॉज हम लोगों ने अलाइनमेंट चेक कर लिया तो परफेक्ट है। So let's start creating our geometry. So to create this geometry we will be using our cube, polygon cube, क्योंकि यहाँ पे हम लोग इस बार नर्ब्स नहीं इस्तेमाल करेंगे, हम लोग यहाँ पे इस मॉडल को कंप्लीटली तैयार करेंगे with the help of polygon geometry. तो पॉलीगॉन क्यूब हम लोग लेते हैं and let's click and drag like this. इस तरह से हम लोग इसे क्लिक करके ड्रैग करेंगे, एक्सटेंड करते हैं। अभी हमारा मेश इस तरह से विजिबल हो जा रहा है। फोर दबा लेते हैं वायर फ्रेम ऑन करने के लिए। यहाँ पे भी, यहाँ पे तो हम लोग को मेश दिख रहा है like so. And now let's make the adjustment. इसे मैं थोड़ा सा यहाँ पे मूव कर लेता हूँ, Now if you want to adjust more, just right click, go to vertex and select this parameters and just adjust it. तो धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसे एडजस्ट करना स्टार्ट कर देंगे, लाइक सो। टॉप व्यू से भी आते हैं हम लोग यहाँ पे, इसे मूव कर लेंगे पीछे की तरफ ताकि ये प्रॉपरली शेप के हिसाब से अलाइन हो जाए। और ये हमारा जो ब्लॉक है वो बनके रेडी हो गया है फ़ोन का। अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे इस ज्योमेट्री को कर्वनेस देनी है, यानी कि we have to add the roundness on this geometry. तो राउंडनेस के लिए basically we are going to select this edges, let's select this edges like so. तो ये चार एजेस हम लोगों ने सेलेक्ट कर लिए। अब हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे अपने बेवल टूल का। So we will be using our bevel option. So let's click on bevel component and as you can see ये शेप अब ऐसा लग रहा है। यहाँ पे हम लोग सेगमेंट्स ऐड करेंगे ताकि ये थोड़ा राउंडनेस आ जाए यहाँ पे, like so. We will add some something around six segments, let's make it like this. तो फ्रैक्शन हम लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे ऐसे, सो दैट यहाँ पे ये इस तरह से इसकी प्लेसमेंट हो जाए, like so. So try to match it as close as possible and then you can see ये इस तरह से हमारा शेप बन गया, ठीक है। Now as you can see जो हमारा आईफोन का मॉडल है उसका जो इस बार का जो 12 प्रो है, जो 12 मॉडल है वो साइड से फ्लैट मॉडल है as compare to the previous version. Previous हम लोगों को राउंडेड मिलते थे, इस बार हम लोगों को फ्लैट मिल जा रहे हैं, ठीक है। अगर समझिए अगर आप 11 प्रो या 11 Pro Max ऐसे फ़ोन बना रहे हैं जिनमें हम लोगों को एजेस राउंडेड है, तो आप पहले ऐसे बेवल दे दें, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इन एजेस को सेलेक्ट कर सकते हैं, ओके। इन सारे के सारे आप एजेस को सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी हमारे साइड के एजेस हैं, like this, and then you can apply a bevel over here like this and segment आप दे दें। तो इस तरह से आप इसे राउंडेड शेप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, like this. So if you want to model any other geometry, तो आप ऐसा राउंडनेस अगर चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है, like this. But we are modelling our 12 Pro, तो हम लोग इसे फ्लैट ही रखेंगे। अब बारी आती है यहाँ पे थोड़ा सा ज्योमेट्री में चेंजेस एंड ऑप्टिमाइजेशंस करने की। तो पहला तो चीज़ है, हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे फ्रेम तैयार करेंगे फ़ोन का। So as you can see हमारा एक्चुअल ज्योमेट्री और ये यहाँ पे इस थिकनेस की हमारी फ्रेम है। So to create the frame let's select the face, front and back दोनों फेसेस को हम लोग सिलेक्ट करेंगे and we will be using extrude. So let's go to edit mesh, extrude choose करना है हम लोगों को, इस पर आप क्लिक कर लें and then go to our front view and choose offset. तो ये ऑफसेट आप देख सकते हैं। तो मैं कंट्रोल प्रेस करके लेफ्ट माउस बटन से इसको इस तरह से मूव करूंगा।
like this and you can see ये हमारा इस तरह से थिकनेस बन जाएगा। पीछे से भी देख लेते हैं, यस दिस लुक्स नाइस। तो अब ऐसा हमारा ये ज्योमेट्री बन के रेडी हो चुका है, लाइक सो। ओके, तो ये हमारा फ्रेम का थिकनेस हो गया। तो अब धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, एक एक एलिमेंट पे काम करना स्टार्ट करेंगे। Now what we will do, we will separate this front and back piece. Okay, front and back piece को हम लोग सेपरेट करेंगे एंड उसके बाद हम लोग फ्रेम पे काम करना स्टार्ट करेंगे। तो आज हम लोग फ्रेम बनाएंगे और फ्रेम में देखेंगे कैसे हम लोग डिटेलिंग ऐड कर सकते हैं। So let's separate this front and back display. तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा इन दोनों फेसेस को लाइक दिस, ठीक है, इस तरह से हम लोग बना लेंगे। And then what we will do, we are going to go to edit mesh and say extract. तो हम लोग इसे एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। जैसे आपने एक्सट्रैक्ट पे क्लिक किया and now you can see ये हमारा फ्रंट एंड बैक डिलीट या फिर एक्सट्रैक्ट हो चुका है, अलग हो चुका है। Alright, now we will go to our channel box and layer editor and we will create our layers. So let's select this layer and put it in a layer. Let's double click and इसे हम लोग नाम दे देते हैं फ्रेम। इस तरह से हम लोगों ने इसे फ्रेम नाम दे दिया and then this is going to be our front and back. So इसे हम लोग डबल क्लिक कर लेते हैं और नाम दे देते हैं फ्रंट एंड बैक, ठीक है, like so. Sorry for the spelling mistake, इसे हम लोग करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, लाइक सो, सेव कर लेते हैं। Okay, another thing is that कि जब भी आप माया में कोई भी नाम या रीनेमिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे आप स्पेस नहीं दे सकते, ठीक है। तो you have to use something like an underscore या फिर आप यहाँ पे वर्ड्स के बीच में स्पेस ना रखें, then you will be able to save it. तो you can not use spaces. तो आप कभी भी देखेंगे तो यहाँ पे किसी भी टेक्स्ट में आपको स्पेस नहीं दिखाई देगा। अगर आप चाहिए तो स्मॉल कैप्स लेटर यूज़ करो या फिर अंडरस्कोर यूज़ करो and you can then be able to use those words. अब हम लोग इसे हाइड कर लेंगे और ये हमारा फ्रेम है like this. Okay, so let's start adding details to this. तो अब डिटेल्स के लिए हम लोगों को यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी हमारे साइड व्यूज़ की, यानी कि हमारा जो right view and left view है, because we want to create this power button, this alert slider और silent key, and then we have our volume rockers यानी कि वॉल्यूम बटन्स। और इस फ़ोन में हम लोगों को basically S D card and S D card के लिए भी यहाँ पे स्लॉट मिल जा रहे हैं, तो उसको भी सिम एंड एस डी कार्ड का स्लॉट हम लोगों को मिल जाता है, तो वो भी हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे। There are there are basically two slots, I don't know which one is which one, because यहाँ पे एक, एक तो हम लोगों ने देखा है, एक तो सिम का स्लॉट है, but another I don't know because I don't own iPhone 12 Pro Max, तो मेरे पास है नहीं, तो I don't know what that it is, but since shape में दिया हुआ है तो हम लोग उसे क्रिएट कर लेंगे। Alright, so let's begin with left और राइट, किसी भी व्यू के साथ आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो let's start with this one and let me just turn my this view into a राइट व्यू और अ लेफ्ट व्यू। तो राइट व्यू हम लोग बना लेते हैं। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं we got this shape over here, तो वी नीड टू क्रिएट। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को एंटीना बार्स मिल जा रहे हैं, तो इसके लिए भी हम लोगों को यहाँ पे कुछ कट्स ऐड करने होंगे। So let's put that thing. तो पहले कट्स ऐड करते हैं। तो will select this multi cut tool and then we will put a multi cut over here. तो सिलेक्ट कर ले ज्योमेट्री को and let's go to multi cut tool. Control press करके मैं यहाँ पे कट ऐड कर देता हूँ एंड यहाँ पे कट ऐड हम लोग कर देते हैं। सो लेट्स सी, तो ये हमारा कट इस तरह से ऐड हो चुका है। Alright, next we want to create this shape. तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक ब्लॉकिंग कर लेंगे शेप्स का। I put a cut over here and then cut over here. उसके बाद में हम लोग एक कट यहाँ पे ऐड करेंगे एंड देन एक कट हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे लाइक दिस। यहाँ पे भी हम लोगों को एंटीना बार मिल रहा है, तो let's click here and let's click here. तो ये हमारा ब्लॉकिंग इस तरह से हो जाएगा। अब बारी आती है हम लोगों को यहाँ पे शेप कट आउट करना है। So we want to cut out this button holes, ठीक है। तो ये बटन्स के लिए हम लोगों को कट आउट करना है। So what we will do, we will be using our boolean option. तो जैसे कि आप लोगों ने प्रीवियस क्लास में भी देखा था, हम लोगों ने बुलियन को यूज़ किया था, तो उसका हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। बट उससे पहले हम लोग यहाँ पे एक वर्टिकल एजेस भी ऐड कर लेते हैं, just to add an extra support. ये ऐड करने के बाद में हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसे राइट व्यू से यानी कि लेफ्ट व्यू से भी हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पे जो फ्लो जा रहा है वो प्रॉपरली जा रहा है या नहीं, ठीक है। तो that is very important thing to watch out for, ठीक है, just to see whether our shapes are going properly और not. So as I came to my side view, left view, तो ये हमारा ज्योमेट्री ऐसा हम लोगों को मिल जा रहा है like this, and I guess I have to move this plane a bit like this. तो यस, ये जा रहा है, बट यहाँ पे मुझे ज़्यादा टेंशन नहीं है बिकॉज uh, यहाँ पे एज दिखने, ये एजेस आपको दिखाई दे रहे रहेंगे, but this is not of this one, ये हमारा अपोजिट साइड का एज है, तो साइड व्यू से वो भी दिखाई हम लोगों को दे रहा है। अगर मैं इसे थोड़ा सा पीछे की तरफ मूव करूँ तो यू कैन सी, बीच में अगर मैं रखूँ तो you will not be able to see that other side edge, ठीक है। तो let's go back to our right view and now let's start creating this shape. अब इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा अपने again same tool polygon cube को, एंड जैसा हम लोगों ने माउस में स्क्रॉल व्हील के लिए ऊपर का कट होल किया था, वैसे ही हम लोग सिमिलर तरीके से यहाँ पे होल्स पंच करेंगे। So let's just move it like this. I will just turn on wireframe on shaded just to see, and then इसके बाद हम लोग इसकी कॉपी तैयार करेंगे। शिफ्ट दबा के हम लोग इसे मूव करेंगे ऊपर की तरफ एंड एक कॉपी हम लोग यहाँ पे ऐसी इसकी बना लेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे इसका साइज थोड़ा सा छोटा होगा as compare to bottom one, तो we will just scale it.
लाइक सो। ओके, तो आप स्केल कर सकते हैं या फिर आप वर्टाइसेस भी मूव करके रख सकते हैं लाइक दिस। ओके, तो मैं थोड़ा सा डिस्टेंस रख के इसे एकदम edge to edge cut to cut नहीं बनाऊंगा। I will be keeping some gap around the points. So let's just select this also, select the vertices and let's just adjust this thing. यहाँ पे भी हम लोग इसे एडजस्ट कर लेंगे ऐसे लाइक दिस। ओके, अब बारी आ जाती है हमारे शेप को मॉडिफाई करने का, यानी कि we will be selecting this, this, this and this shape and then we will be applying a bevel. Fraction full कर देंगे, सेगमेंट हम लोग यहाँ पे इंक्रीज करेंगे। So let's say I put something like a three segment like this, इस तरह से। एंड माउस वाले वीडियो में भी आपने देखा था कि हम लोगों को इन वर्टाइसेस को मर्ज करना होगा बिकॉज ये ओवरलैपिंग यहाँ पे वर्टाइसेस मिल जाते हैं हम लोगों को, ठीक है। तो उनको हम लोगों को मर्ज कर लेना है so that they don't create a problem for us, ठीक है। So let's go to our side views, let's select them and just you can go and do merging. ऐसा नहीं होना चाहिए। Let's select one one like this, like this, okay, and let's select this one also and merge them and merge them like this, ठीक है। Now we'll have to do the same thing with this one. Now what I'll do, I'll just delete this thing and मैं इसी का एक कॉपी यहाँ पे यूज़ करूँगा। So I'll just move it this one over here. तो एक क्लोन तैयार कर लेते हैं। सिर्फ हम लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा इसका थिकनेस एडजस्ट करना पड़ सकता है। So let's select the vertices and let's move it like so, okay, like this. So these are now ready for punching hole. But उससे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसकी कॉपी बना लूँगा बिकॉज इन्हीं के हेल्प से मैं यहाँ पे बटन्स भी तैयार करने वाला हूँ। So let's just let me create a copy. So I press control D and then I will put them on a layer. Layer को नाम दे देता हूँ मैं बटन्स। यहाँ पे मैंने बटन्स लिख दिया, इसे सेव कर लेते हैं so that we can hide that thing. तो अब वो एक कॉपी सेव हो गए। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बुलियन कर सकते हैं और what we can do, let's create all the buttons और उसके बाद हम लोग यहाँ पे इसकी बुलियन करते हैं। तो let's select this shape now and let's move it on the other side. तो यहाँ पे मैं शिफ्ट दबाता हूँ, इसे मूव करके लेके आता हूँ दूसरे साइड में, जहाँ पे हम लोग अदर साइड के शेप को भी क्रिएट कर लेते हैं। तो, तो ये तो एक साइड का हमारा हो गया। Now let's press and let's go to our left view and we will create this shape also over here. तो सिंपली आपको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है इसे, राइट क्लिक, वर्टेक्स में जाके हम लोगों को वर्टेक्स को एडजस्ट कर लेना है लाइक सो।
एंड देन शिफ्ट दबा के हम लोग इसकी कॉपी तैयार कर लेंगे ऐसे। And then we have this SIM slot, इसे भी हम लोग क्या करेंगे इस तरह से कॉपी करके तैयार कर लेंगे, जस्ट लाइक दैट। तो right click, vertex and select and move it like so. So ये हमारे शेप इस तरह से मिल गए हम लोगों को, जिनके हेल्प से हम लोग कटआउट करेंगे। अगेन इनका भी हम लोग कंट्रोल डी दबा के डुप्लीकेट कर लेते हैं and just put them in our buttons. तो ये हमारे बटन्स लेयर बनेंगे जिन्हें हम लोग यहाँ पे क्रिएट करने वाले, ठीक है। तो ये डिस्प्ले का हो गया। यहाँ पे ऑर्डर्स मेंटेन करके बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप लेयर्स में काम करेंगे तो आप अच्छे रिजल्ट्स तैयार कर पाएंगे। Now let's punch hole. So what we can do, we can just select all this shapes और इन्हें हम लोग कंबाइन कर लेते हैं लाइक दिस, ताकि ये एक शेप बन जाए। Now select this and this and go to mesh, boolean difference, and now you can see ये हमारा इस तरह से होल पंच हो चुका है। Now we have some unwanted meshes, तो इसको हम लोग डिलीट कर देंगे। सो राइट क्लिक करते हैं, फेस में जाएंगे, let's select this, delete, select this, delete. यहाँ पे भी हम लोग आ जाते हैं, सिलेक्ट करेंगे इसे और डिलीट कर देंगे। इसे भी सिलेक्ट करके हम लोग यहाँ से डिलीट कर देते हैं। So now you can see we have this holes punched, but काम हमारा अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। This is not done yet, because if I just press three, see what happens. ये हमारा पूरा शेप हो गया खराब, ठीक है। So now we have to fix those shape. तो यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ से हम लोग फिक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो to fix this shape we will be adding some edges and we will just connecting it. So right click करते हैं, वर्टेक्स में चलते हैं, सिलेक्ट सिलेक्ट, शिफ्ट के साथ right click connect component, shift के साथ right click connect component, shift के साथ right click connect component, like this we can connect those shapes. यहाँ पे भी ऊपर आ जाते हैं हम लोग, सिलेक्ट कर लेते हैं, connect component, connect component, connect component, connect component, like this. अब यहाँ का ये हमारा कंपोनेंट कनेक्ट नहीं हो रहा है। Sometimes you might face this kind of issue. Reason क्या है, यहाँ पे कंटिन्यूटी के लिए कुछ भी एज नहीं है जो उसको सपोर्ट करे। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, मैनुअली यहाँ पे मल्टी कट टूल का इस्तेमाल कर सकते हो and you can try to connect it, okay, like so. अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल एज ऐड करेंगे and we will manually connect those points. तो यहाँ से सेलेक्ट करते हैं, Let's put a point like this. Okay, let's press 3 and C. So you can see यहाँ भाई हमारा इस तरह से एज वेल्ड नहीं हुआ है, तो हम लोगों को इसे अच्छे तरीके से वेल्ड भी करना है। तो you can just select those and let's merge them. ये हमारा शेप इस तरह से हम लोगों को मर्ज करना स्टार्ट करना है। यहाँ पे हम लोग मर्ज कर देंगे like this, like this. Okay, 3 press करके आप चेक करते रह सकते हैं कि शेप कैसी जा रही है हमारी। यहाँ पे भी आप सेम चीज़ करना है हम लोगों को, यहाँ पे एक एज ऐड करना है मल्टी कट टूल से। Let's select and select, connect them. 3 press करेंगे तो we can see it goes like this. यहाँ पे ये शेप थोड़ा हम लोगों को और फिक्स करना होगा, तो अभी फ़िलहाल के लिए तो मैं इसे ऐसे कनेक्ट करके रखता हूँ, फिर बाद में मैं यहाँ से एक और बीच में एज डालूंगा जिससे हम लोग सेंटर से भी इसे कनेक्ट कर सकें। ओके, सो फिलहाल तो हम लोग इससे ऐसे कनेक्ट करके रखते हैं। We have vertex, so let's merge them center में एंड दिस लुक्स बेटर। तो ऐसा ही अभी हम लोगों को सारे के शेप, सारे के सारे शेप्स के लिए ऐसे ही बिल्ड कर लेना है। So let's let's select multi cut tool and यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कट्स ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे भी सिमिलर तरीके से कट्स ऐड कर देना and we have to repeat this thing for all the areas. तो let me just do it. तो यहाँ पे हम लोग क्विकली इस चीज़ को कर लेते हैं। लेट्स 3 प्रेस करते हैं, वर्टाइसेस देखते हैं। दिस लुक्स गुड. यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा हम लोगों को चेंजेस नहीं है। अब बेसिकली यहाँ पे ये इस तरह से मेश थोड़ा सा स्ट्रेच हो रहा है, ठीक है, एज यू कैन सी यहाँ पे, बट वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग यहाँ पे जब एजेस डालेंगे तो होल्डिंग एजेस जब डालेंगे तो ये फिक्स हो जाएगा। So that is completely fine. Let's do it over here also, right. तो ये हमारा ये साइड का शेप ऐसा बन गया। अब सिमिलर इसी मेथड के थ्रू हम लोगों को यहाँ पे भी अपना शेप तैयार कर देना। बस आपको ये जो मेथड है उसी को आपको फॉलो करना है और यहाँ पे भी उसे सेटअप कर लेना। तो मैं क्विकली इसे भी क्रिएट कर लेता हूँ।
ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे मैंने सारे के सारे वर्टाइसेस कनेक्ट कर लिए सिमिलर तरीके से। तो जैसा हम लोगों ने यहाँ पे कट्स डाला था, मैं आप लोगों को सारे कट्स दिखा दूँ। तो this is our other side, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कनेक्ट कनेक्शंस बना लिए हुए हैं। तो माउस वाले में भी जैसे हम लोगों ने बनाया था वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पे भी कट दिया और ऐसा कनेक्शंस तैयार कर लिया है। यहाँ पे भी ये बटन्स हो गए हमारे like this, as you can see, ये भी हो गया हमारा, ठीक है। अब एक चीज़ और हमारा रह गया है यहाँ पे, हम लोगों को ये अलर्ट स्लाइडर या फिर साइलेंट की के लिए हम लोगों को यहाँ पे वो शेप तैयार करना है। तो will do that thing also, and I guess I forgot some of the points. तो इसे भी हम लोग राइट क्लिक करके कनेक्ट कंपोनेंट कर लेते हैं एंड फिक्स कर लेते हैं। तो मेक श्योर चेक कर लें कि कोई भी पॉइंट आपकी मिस ना हो। तो let's create this one also. तो ये जो हमारा पार्ट है इसे भी हम लोग बना लेते हैं। तो let's just go to our left view, ये हो गया, ये हो गया, एंड इसके लिए भी, तो इसके लिए भी अगेन सेम टेक्निक हम लोगों को यूज़ करनी है। Will be using our shape like so, ऐसे इसे हम लोग मूव कर लेंगे इस तरह से। और right, let's go to edges, इस शेप को सेलेक्ट करके एज पे जाना है, edges, let's select the edges ऐसे। एंड यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस की को दबाएंगे विच इज़ बेवल, बेवल कर लेते हैं, लेट्स पुट 3। एंड इसमें हम लोग पूरी तरह से इसे ज्वाइन नहीं करेंगे because this is not completely connected, ये थोड़ा सा ऐसा रहेगा, तो so that there is a button option also which is available. तो हल्का सा हम लोग इसे बनाएंगे ऐसा।
like this and let's set this shape कुछ ऐसे। And then we can just again make a copy because इसी के हेल्प से हम लोगों को बटन भी बनाना है। तो इसका हम लोग एक डुप्लीकेट तैयार करेंगे, हमारे लेयर्स में जाएंगे, ऐड सेलेक्टेड कर देंगे and then let's select this two shape, let's go to mesh, boolean and difference, ये हो गया। And let's pick in the same thing, हम लोग यहाँ पे सेम चीज़ करेंगे, यहाँ पे इसे सेम वैसा ही कनेक्ट कर लेंगे। तो एज यूजुअल पहले हम लोग फेस में जाएंगे, यहाँ पे जो अनवांटेड शेप्स है इसे डिलीट कर दें and then let's right click, go to vertex, select select the components and let's connect those component. तो इसे आपको ऐसे ही कनेक्ट कर लेना। तो मैं इससे भी क्विकली कनेक्ट कर लेता हूँ and just give me a minute and I will be back. Alright, तो ये भी हमारा कनेक्शन इस तरह से बन चुका है। तो ये हमारे फ्रेम्स के जितने कट्स थे वो ऑलमोस्ट रेडी हो जाएंगे। अभी थ्री प्रेस करके अगर हम लोग देख लें तो जस्ट थोड़ा सा यहाँ पे ये शेप थोड़ा स्ट्रेचनेस आ रही है। Reason is we do not have enough holding edges, तो उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग ऐड करेंगे। एंड हमारा जो हिस्ट्री है बहुत ज़्यादा हो गया, तो हिस्ट्री को पहले हम लोग क्लियर कर लेते हैं ताकि हमारे काम में ऑब्स्ट्रक्शन ना ऐड करे। तो let's go to edit, delete by type, history and इसे हम लोग क्लियर कर देंगे। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा बटन और बाकी के डिटेल्स को ऐड कर लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला तो काम करेंगे हम लोग सारे जितने भी एजेस हैं इन सबको सेलेक्ट करेंगे फ्रॉम हियर लाइक सो, इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे सभी को and then we will be doing extrude. तो एक्सट्रूड में चलते हैं, एक्सट्रूड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम लोगों का एक्सट्रूड का ऑप्शन मिल जाता है शॉर्टकट। शेल्फ पे ऑफसेट लेंगे, हल्का सा हम लोग पहले ऑफसेट देंगे। This is going to be a very small amount, something like 0.05, हल्का सा। And then again we will do the extrude, select करते हैं, let's move it in, then again एक एक्सट्रूड लाइक दिस। तो ये मैंने तीन बार एक्सट्रूड इसलिए दिया बिकॉज ये ऑटोमेटिकली क्या करता है ना, यहाँ पे इस तरह से होल्डिंग एजेस डाल देते हैं, जिससे जब मैं इसे स्मूथ करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली शार्प हो जाएंगे ये सारे के सारे corners. So we don't have to do bevel और इंसर्ट एज, बाद में ये ऑटोमेटिकली हम लोगों को वो काम करके दे देगा like this. And then we can go and just turn on our button वाला लेयर, और ये हमारे बटन्स के भी ऑप्शंस आ जाएंगे। अब इसको हम लोगों को बटन में कन्वर्ट कर लेना है, तो we will be just converting them into a button like this, and वो थोड़े से श्रिंक्ड होंगे। So we have to make sure that those buttons are little bit shrinked, थोड़े से छोटे होंगे as compare to this one. And दूसरी चीज़ हम लोगों ने नोटिस की है कि यहाँ पे ये जो बटन्स होते हैं, यहाँ पे हम लोगों को हल्का सा एक चैम्फर या बेवल देना है, यानी कि थोड़ा सा ये अंदर की तरफ होंगे। If I just select this edge, this edge, like so. And what we will do, we will do the scaling part, but अभी हम लोग नॉर्मल स्केल नहीं यूज़ करेंगे, we will be using an option called transform. इसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ट्रांसफॉर्म लेंगे and then we will just move it like this. इसे हम लोग हल्का सा ऐसा मूव कर लेंगे कुछ ऐसे, like this, and then we will just select this edges. SIM वाले स्लॉट को मैंने छोड़ दिया अभी फ़िलहाल के लिए, बिकॉज सिम स्लॉट पे वो फ्लैट ही रहेगा, बट इन एजेस पे मुझे इसे सेलेक्ट करना है लाइक दिस। तो ये चार हो गए, इन्हें हम लोग देंगे बेवल, बेवल फ्रैक्शन कम करेंगे, ठीक है, एंड एक सेगमेंट हम लोग इंक्रीज कर देते हैं। Now let's press 3 and C, so you can see we get this kind of chamfered edge kind of a thing, जैसा चैम्फरिंग जैसा हम लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा like this. So this adds a little bit more detail to that, ठीक है। यहाँ पे सिम वाला बटन के लिए हम लोगों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसा ही रहेगा फ्लैट, तो we will keep it like that only. Okay, that is going to be our SIM slot. Alright, तो ये हमारा फ्रेम बन के रेडी हो चुका है। अब हम लोग क्रिएट करते हैं अपने बटन्स को। तो बटन्स को बनाने के लिए व्हाट वी कैन डू, जो हम लोगों ने बटन्स बनाए थे उसका हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बट अब इशू क्या है, यहाँ पे जो ये बटन्स है ये इनिशियल और जो प्रीवियस साइज़ थे उसके हिसाब से थे, तो इसका हम लोग इस्तेमाल अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो I just simply delete them and what I will do, I will just make use of faces from this. तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, फेसेस को एक्सट्रैक्ट करूँगा या डुप्लीकेट करूँगा। I just double click this, select करते एक फेस को, शिफ्ट के साथ डबल क्लिक करते बाजू वाले फेस को, it will select the entire loop. यहाँ पे आ जाते हैं, let's select this, double click, select this, double click, बाजू वाले को ऐसे, एंड यहाँ पे भी करना है, तो hide this thing, double click like this. तो ये सारे फेसेस हमारे सेलेक्ट हो जाएंगे। ये तो अलग से होगा, इसको हम लोग फिल करेंगे and we will just use it. और what will do, just make a copy of this one also, इसे भी हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे एडिट मेश में and we will say duplicate. So what this will do basically, this will create a duplicate of all this selections that we have created. तो अगर मैं इसे सेलेक्ट करके हाइड करने की कोशिश करूँ या फिर मैं इसे फ्रेम में ऐड कर दूँ, तो you can see we got this duplicate faces like so. अब हम लोग इसके हेल्प से क्या कर सकते हैं, अपने बटन को क्रिएट कर सकते हैं। So simply what you have to do, just select all of them and सबसे पहला काम हम लोग करते हैं, हम लोग इसे कर लेते हैं कंबाइन।
Then we will go to mesh display and say reverse, क्योंकि इसके नॉर्मल्स उल्टे दिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं बाहर की तरफ ब्लैक है। So will just say reverse. Then just double click this thing, double click this, सिर्फ आगे के साइड्स को हम लोग सेलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक लाइक दिस, इसे भी हम लोग डबल क्लिक करते हैं and this also, and we will just say mesh fill hole, और ये इस तरह से हमारा होल फिल हो जाएगा like this. Let's do the same thing, let's select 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 all this faces. जितना आप डिटेलिंग करने जाएंगे उतना ज़्यादा आपको काम करना होगा। अब किसी भी शेप पे मैं आने के लिए F दबाता हूँ जिससे कि मेरा फोकस हो जाता है। So I can press F to focus on certain part. Let's extrude, offset like this. इस तरह से हमारा ये शेप ऑफसेट हो जाएगा। एंड देन एज यूजुअल यहाँ पे भी हम लोगों को क्या करने का है, इन सारे के सारे वर्टाइसेस को आपस में कनेक्ट कर लेना। तो इन्हें मैं क्विकली कनेक्ट कर देता हूँ, एक मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा कनेक्ट करना है। तो सिंपली एज यूजुअल सेलेक्ट करना है, connect component, connect component, connect component, connect component like this, and then middle में हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ऐसा कनेक्ट करेंगे, तो ये हमारा शेप ऐसा बन जाएगा। तो सिमिलरली ऐसा ही हम लोगों को सबके लिए, तो मैं जल्दी से सारे के सारे शेप के साथ ये चीज़ कर लेता हूँ and I will be back. Alright, तो ये हमारे सारे बटन्स के शेप्स मैंने कनेक्ट कर लिए हैं। अब हम लोग शिफ्ट आई दबाते हैं या फिर हमारे फ्रेम को ऑन करते हैं एंड यू कैन सी ये हमारे सारे शेप्स इस तरह से हम लोगों को मिल जाएंगे। और now you have to do is just move them and separate them. तो पहले तो हम लोग इन्हें सबको सेपरेट कर लेते हैं, मेश में जाके सेपरेट कर लेते हैं and then just select those, इन्हें बाहर की तरफ मूव करेंगे और इसमें से इस इसे बाहर की तरफ मैं मूव करूँगा because these are buttons, power button है, वॉल्यूम रॉकर्स है, लाइक दिस। थ्री प्रेस करके देखते हैं, so we can see this buttons are created. अब थोड़ा बहुत हम लोगों को मॉडिफिकेशन करना है, जैसे ये अलर्ट स्लाइडर है, इसे हम लोग सेलेक्ट करेंगे ऐसे, you can see some floating vertices are there, इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, डिलीट कर लेंगे, बैक स्पेस दबा के, राइट क्लिक वर्टेक्स, यहाँ पे भी इसे बैक स्पेस दबा के delete. Let's select this shape and let's move it like this because ये छोटा सा होगा ऐसा, लाइक दिस। एंड यहाँ पे शायद से हम लोगों को इस शेप को फिल करना है, तो just double click this one and we are just going to go mesh and fill this thing. Then face select करेंगे हम लोग यहाँ पे and we will do a extrude offset. So छोटा सा हम लोग ऑफसेट कर लेंगे, शिफ्ट आई दबाते हैं and let's fix this thing also. तो ये फिल होगा हमारा शेप, तो इसे हम लोग क्विकली इसी तरह से एडजस्ट कर लेते हैं। तो मैं इसे भी फटाफट कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो ये हमारा फ्रेम ऐसा बन के रेडी हो चुका है। डिटेलिंग की बात है, इसमें थोड़ा बहुत डिटेलिंग करना है, बट वो हम लोग अभी लोग अभी हम लोग नहीं करेंगे, उसे हम लोग हमारे लास्ट पार्ट में करेंगे जहाँ पे हमारा बाकी का एलिमेंट बन के रेडी हो जाए, बिकॉज तब तक हम लोगों को ज़रूरत पड़ेगी कि कितने एजेस और कितने लूप्स को और हम लोगों को इंसर्ट करना होगा, so that we will look at. And यहाँ पे बॉटम पे हम लोगों को हमारा speaker grill, mic and charging ports, इन सब चीज़ को भी कट करना है, तो we will do it that in next class. Alright, so I hope आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई रहेगी, इंटरेस्टिंग लगी रहेगी। तो this is a product modelling. Product simple है, लेकिन अगर आप उस पर डिटेल काम करने जाए तो it takes lot of time and lot of patience to do that thing, and एक अलग तरीके का स्किल आपको ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। And so this is what our shape looks like. तो इसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप लोग इसे प्रैक्टिस करते रहें एंड आपके वर्क मेरे साथ शेयर करें। इंस्टाग्राम पे अगर अभी तक आपने फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर ले। Telegram Channel को मेरे अगर आपने सब्सक्राइब नहीं था उसे सब्सक्राइब कर ले। ग्रुप को ज्वाइन कर ले हमारे टेलीग्राम को, वहाँ पे आप आपके वर्क्स और फीडबैक्स शेयर कर सकते हैं। व्हाट अनदर थिंग, या आपको कुछ नई चीज़ की ज़रूरत है तो वो भी चीज़ आप वहाँ पे रिक्वेस्ट मेरे साथ कर सकते हैं। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Keep watching and keep learning.